Hello friend, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूं एक दिग्गज कंपनी के बारे में जो कि एक लाइफ इंश्योरेंस के बिजनेस में अपने काम को बढ़ा रही है और शानदार इतने रिटर्न कमा के दिए निवेशकों को जब से इसकी लिस्टिंग हुई है। तो ये दिग्गज ग्रुप को बिलोंग करता है, एच डी एफ सी ऐसे दिग्गज ग्रुप को आने वाली कंपनी। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों H D F C life insurance के शेयर के बारे में। लगातार अच्छी तेजी देखी जा रही है, अच्छा खासा इसमें करेक्शन भी हुआ था और शानदार वीसेव रिकवरी आई स्टॉक के अंदर दोस्तों। तो लॉन्ग टर्म के लिए आप इसे जगह दीजिए। इकतीस जुलाई को ये निफ्टी का भी हिस्सा होने वाला है दोस्तों, तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में अभी से जगह दीजिए ताकि आगे आने वाले समय में आपको बड़ा रिटर्न मिल सके। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ दिग्गज स्टॉक के बारे में जो कि आपको पता है इंश्योरेंस सेक्टर को बिलोंग करता है और शानदार ग्रुप को आता है। H D F C life insurance company के बारे में एक शानदार स्टॉक है। Stock B S E N S E दोनों में लिस्टेड है। अच्छा खासा रिटर्न कमा के दिया और इसमें एक अच्छी खासी वीशेप रिकवरी देखी गई दोस्तों। कोरोना की वजह से इसमें बहुत बड़ा करेक्शन आया और इसने पूरा करेक्शन लगभग कवर कर लिया है और बहुत जल्दी ये अपना ऑल टाइम हाई भी हिट कर देगा दोस्तों। तो लॉन्ग टर्म के लिए इस दिग्गज स्टॉक को पोर्टफोलियो में जगह देंगे तो शानदार पैसा आपको बना के दे सकता है दोस्तों। आज एन एस ई में इसमें करीब करीब एक दशमलव सात आठ परसेंट की तेजी है, लगभग लगभग ग्यारह रुपये ऊपर और करीब करीब छः सौ तैंतीस रुपये का adjusted closing price. Previous close जो था छः सौ बाईस, ओपन छः सौ चौबीस पे हुआ था, छः सौ सैंतीस दिन का आई, वहीं दिन का लो छः सौ तेरह रुपये का है। तो लगातार स्टॉक न्यूज में बना हुआ है। आपको पता ही होगा इकतीस तारीख आने वाली, मतलब जुलाई के इकतीस तारीख को ये स्टॉक निफ्टी फिफ्टी में भी शामिल होने वाला है। आइए इसकी रिटर्न की प्रोफाइल चेक करते हैं किस प्रकार से रिटर्न कमा के दिया अपने निवेशकों को अब तक। तो आज एन एस ई पे, सॉरी बी एस ई पे करीब करीब एक दशमलव सात नौ परसेंट की तेजी देखी गई है। बीते एक वीक में H D F C standard life insurance company limited ने अपने निवेशकों को two point six seven percent का रिटर्न कमा के दिया। वहीं बीते एक महीने में स्टॉक ने सोलह दशमलव नौ दो परसेंट के शानदार रिटर्न कमा के दिए। दो हज़ार बीस में एक दशमलव दो तीन परसेंट के रिटर्न इसने दिए। बीते एक साल में स्टॉक ने छब्बीस दशमलव नौ एक परसेंट के शानदार रिटर्न अपने निवेशकों को कमा के दिए। तीन साल और दस साल का डेटा अवेलेबल नहीं, क्योंकि आपको पता ही है स्टॉक की लिस्टिंग को अभी इतना टाइम नहीं हुआ। तो शानदार स्टॉक हो सकता है लॉन्ग टर्म के लिए आपके पोर्टफोलियो के लिए। आज सत्ताईस जुलाई को एन सी में छः सौ तैंतीस रुपये पे इसकी क्लोजिंग देखी गई और जो वॉल्यूम दोस्तों ट्रेड हुआ तैंतीस लाख चौवालीस हज़ार तिरपन शेयर का। स्टॉक की फेस वैल्यू दस रुपये की है, तीन सौ चालीस रुपये बावन वीक लोग, वहीं छः सौ छियालीस रुपये बावन वीक हाई। जल्दी दोस्तों हिट करेगा, जैसा कि आप देख ही रहे हैं ओवर बिल्कुल क्लोज ही आ चुका है ये। तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए, एस I P mode पे ऐड कर सकते हैं। बेहतरीन स्टॉक है, आपको प्योर मल्टीबैगर रिटर्न कमा के देने वाला है बीते आगे आने वाले कई सालों तक। एक सेक्टर ऐसा सेक्टर है, ये बजिंग सेक्टर होने वाला है इंश्योरेंस सेक्टर का इंडिया के लिए। तो एक साल के अंदर आप देख सकते हैं छब्बीस दशमलव नौ एक परसेंट के इसने अपने निवेशकों को रिटर्न दिए। इंश्योरेंस सेक्टर को बिलोंग करता है, वो भी लाइफ इंश्योरेंस से। मार्केट कैपिटल भी दोस्तों इसका अच्छा खासा एक लाख चौबीस हज़ार सात सौ पचपन करोड़ का मार्केट कैपिटल।
लार्ज कैप की कंपनी और शानदार ग्रुप को भी बिलोंग करती है। जैसे आप जानते हैं एक रिस्पेक्टेड ग्रुप है एच डी एफ सी का शेयर मार्केट के अंदर। I S के I S के शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं किस प्रकार का है। प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है 50.14, एफ I I के पास बाई 23.55% की होल्डिंग है, 2% से ज़्यादा लगभग 2.5% की स्टेक उन्होंने बढ़ा ली है। म्यूचुअल फंड ने भी 1% की स्टेक इसमें बढ़ाई है अभी इस क्वार्टर में, 5.40% की होल्डिंग है। इंश्योरेंस कंपनियां 1%, वही नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर 8.74% की होल्डिंग रखते हैं। अदर के पास 0.03%, वहीं अदर डी I I के पास 11.14% की holding H D F C standard life insurance company के अंदर देखी जा रही है। वहीं मेजोरिटी शेयर होल्डर प्रमोटर है, प्लस मोटर होल्डिंग नन, मतलब गिरवी रखे शेयर की कोई समस्या नहीं। म्यूचुअल फंड की 31 क्यू ने 5.4% की होल्डिंग ले रखी है। वहीं एफ I I की 601 कंपनियों ने 23.55% की इस कंपनी के अंदर होल्डिंग ले रखी है। Promoter with highest holding H D F C limited के पास 50.15% की होल्डिंग है। वहीं हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर जो है इसमें, वो इसमें यूरोपियन फंड एक है, उसमें 2.66% की होल्डिंग ले रखी है। वहीं इंडिविजुअल इन्वेस्टर हम आप जैसे जो रिटेल निवेशक हैं 6.64% की होल्डिंग हम जैसे रिटेल निवेशक ने भी इसके अंदर बना के रखी है। तो दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक प्योर मल्टीबैगर है, अपने पोर्टफोलियो में आप इसे जगह दीजिए, बड़ा पैसा आपको जल्द ही बना के देगा दोस्तों।